हेलो फ्रेंड्स, एज़ यूजुअल हम आज कुछ नया जानेंगे और साथ ही साथ अपनी वोकेबुलरी को बूस्टअप करेंगे। तो दोस्तों, आज का थंबनेल है व्हाट इज़ podcast. जी हाँ दोस्तों, आज हम इसी की बात करने जा रहे हैं। एंड Podcast आपने सुना होगा, कहीं ना कहीं आपने इसे नज़रअंदाज किया होगा, हो सकता है बहुत सारे लोगों को इसका मतलब भी पता हो, लेकिन दोस्तों आज हम इसको एक बार फिर से जान लेते हैं। Podcast जो है ये दो शब्दों को मिलाकर बना है। एक शब्द है iPod and another one is broadcast. दोस्तों आपने आईपॉड भी सुना है, ब्रॉडकास्ट भी सुना है एंड Podcast भी सुना। दोस्तों Podcast को समझने से पहले हम आईपॉड और ब्रॉडकास्ट को एक बार जान लेते हैं। आईपॉड दोस्तों एक ऐसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, एक छोटी सी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिसको यूज़ किया जाता है डिजिटल ऑडियो और वीडियो फाइल्स को स्टोर करने के लिए और प्ले करने के लिए। तो दोस्तों पोर्टेबल मतलब जो एक जगह से दूसरी जगह लेके जा सकते हैं हम कोई ऐसी चीज़, ठीक है। तो आईपॉड की फुल फॉर्म क्या है? Intelligent portable over device. दोस्तों आईपॉड से लिया गया है Podcast में pod. Next is cast. Broadcast आपने सुना है, प्रसारण, टीवी में प्रोग्राम ब्रॉडकास्ट होते हैं, क्रिकेट मैच इंग्लैंड में हो रहा है और इंडिया में प्रसारण हो रहा है, ठीक है। तो प्रसारित किए जाना यानी कि ट्रांसमिट होना, ब्रॉडकास्ट, तो यहाँ से लिया गया है कास्ट। सो फ्रेंड्स, Podcast होता है एक episodic series of spoken words, digital audio files, जो कि एक यूज़र डाउनलोड कर सकता है to a personal device for easy listening, जब मन करे तब सुनने के लिए। तो दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि क्या रेडियो भी एक Podcast है? हाँ दोस्तों, Podcast है, लेकिन एक छोटा सा डिफरेंस है रेडियो और Podcast में। रेडियो में क्या होता है, मैक्सिमम जो प्रोग्राम्स होते हैं वो क्या यूजुअली लाइव ब्रॉडकास्ट होते हैं, लाइव। लेकिन ये जो Podcast है इसमें क्या है, प्री रिकॉर्डेड ऑडियोज़ होती हैं जिन्हें हम एडजस्ट कर सकते हैं आफ्टर रिकॉर्डिंग, ठीक है दोस्तों। एंड यूट्यूब, यूट्यूब भी आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे भी एक ऑडियो फाइल आपको सुनने को मिल रही है जो मैं बोल रहा हूँ, तो ये भी एक ऑडियो फाइल है। लेकिन दोस्तों इसके साथ साथ आपको स्क्रीन पे कुछ देखने को मिल रहा है, लेकिन Podcast में ऐसा नहीं है। Podcast में टोटली आपको ओनली ऑडियो फाइल मिलेगी, आवाज़ सुनने को मिलेगी, इसके अलावा आपकी कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होगी, कुछ पढ़ने को नहीं मिलेगा, कुछ लिखने, वीडियो नहीं मिलेगी, ठीक है दोस्तों। तो Podcast एक बेसिकली क्या हुई, डिजिटल ऑडियो फाइल, स्टोरी हो सकती है, म्यूज़िक हो सकता है, किसी चीज़ पे चर्चा हो सकती है, न्यूज़ हो सकती है, etcetera etcetera. So friends, YouTube क्या है, एक वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म है, लेकिन यहाँ पे भी आपको ऑडियो बुक्स मिलती हैं सुनने को, तो एक तरह से ये भी एक Podcast है। कुछ एग्जांपल बता देता हूँ, ये देखिए। तो दोस्तों प्री रिकॉर्डेड डिजिटल फाइल और लाइव ब्रॉडकास्टिंग में डिफरेंस होता है। यही एक डिफरेंस है जो रेडियो और Podcast में है। यूट्यूब से आपको समझ में आ गया होगा कि उसमें हमें वीडियो, एक यूट्यूब क्या एक वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म है, लेकिन यहाँ भी ऑडियो बुक्स, ऑडियो फाइल्स आपको सुनने को मिलती हैं, सिर्फ ऑडियो और कुछ नहीं दिखाई देगा। ये तो हो गया Podcast का मीनिंग। इसका पर्पज़ क्या है दोस्तों, हम क्यों सुनते हैं गाने? एंटरटेनमेंट के लिए, ठीक है दोस्तों। और ह्यूमर, हँसी मजाक, एजुकेशन। अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, अगर ये टोटली एक ऑडियो होती तो ये क्या होता है, एक तरह का Podcast होता और एजुकेशन पर्पज़ के लिए इसको यूज़ करते हैं। इसमें बस आपको बेसिकली ये याद रखना है कि यहाँ पे आपको स्पोकन वर्ड्स मिलेंगे in a digital audio files. So friends, ये था Podcast का मीनिंग। अब इसे सिमिलर वर्ड्स क्या हो सकते हैं? देखो दोस्तों, इसे सिमिलर वर्ड्स क्या हैं? ऑडियो कास्ट एंड आप कह सकते हैं मोबकास्ट। मोब में मोबाइल में किसी चीज़ को रिकॉर्ड किया ऑडियो फाइल को और उसको कास्ट कर दिया with the help of the mobile. तो ये रहा दोस्तों Podcast, और इसे सिमिलर वर्ड हो गए ऑडियो कास्ट एंड मोबकास्ट। तो दोस्तों ये आपको चीज़ याद रखनी है, बहुत इंटरेस्टिंग है। I hope आपको ये अच्छा लगा होगा। दोस्तों अच्छा लगा है, पसंद आया है तो please like share and subscribe. Thank you very much.